हेलो दस्तों वेलकम तो सॉब्जर होग चैनल आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अपने वेब होस्टिंग में वर्डपेस को कैसे इस्टॉल करेंगे आज की इस वीडियो का टॉपिक यह ही है आज का हमारा सेकंड टूटरिल है हमारे फर्स टूटरिल में हमने द की रखा है उसमें कैसे वर्डपेस को इंस्टॉल करेंगे और चलो फिर श्टार्ट करते हैं तो कि अब जाएंगे यहां पर जैसे हमने देखा था कि हमारा जो सिंगल वेव और स्टिंग है जो भी हमने प्लान लिया है वह यहां पर दिखता है इस प्लान पर देखिए यहां पर मैनेज का ओक्षिन है मैनेज पर ही आप क्लिक किजिए मैनेश के क्लिक करेंके तो देखिए हमारा जो ओर जो होस्टिंग करता है यहां पर H Panel रहता है, तो यह हमारा H Panel का Dashboard है, यहां पर Dashboard का option है, plugin का option है, बहुत सारे options है, आपको इसमें simply जाना है, auto installer पर, यहां पर आपको बहुत सारे जैसे WordPress रहता है, वैसे जिसे जुम्ला और बहुत सारे जो builder रहते हैं, विल जाते हैं, तो आपको यहां पर जो भी आपको प बहुत सारे platform है, तो आपको यहां पर मिलेंगे, auto installer में, आपको auto installer पर click कर देते हैं, और यहां से आपको देखिए, यहां पर WordPress है, उसके बाद यहां पर WordPress प्लस WooCommerce है, अगर आपको online business करना है, जिसे कि कुछ, जिसे clip card है हमारा इंडिया में, अगर वैसा कुछ बनाना है, website बनाना है, purchasing का website बनाना है, तो आप WooCommerce चीज़ कर सेते हैं, आप कुछ online product बेचना है, तो WooCommerce को select करके आपको install कर सकते हैं, तो यह जुमला भी same जिसे WordPress है, वैसे ही जुमला भी है, और other option में भी देखिए, यहां पर आगर आप click करते हैं, तो बहुत सारे option available रहते हैं, यह द कुछ ज़रूरी तो है नहीं कि आपको किसी और platform पर जाएं, या फिर WordPress पर ही जाएं, आपको जो भी परसंद है, जो best platform है, इस समय WordPress का ज्यादा वीडियो आपको YouTube पर मिल जाएंगे, ज्यादा बाते होती ही, सब चीज़ों के बारे में, WordPress के बारे में, तो मैं recommend करेगा कि WordPress प पढ़ेगे, क्योंकि आप beginner है, तो beginner लोगों को जितना ज्यादा content अगर आपको available है, वहाँ से आपका problem solve हो जाएगा, पटा-पट, अगर आप जुम्बला और यह सब पर जाएंगे, तो वहाँ पर बहुत कम content बने रहते है YouTube पे, जिसे कुछ अगर error है, तो मेरे भी website पे WordPress के, और जुम्बला और यह सब में थोड़ा सा critical हो जाता है, कि उसके लोग कम active हैं इसके विज़े से, तो मैं recommend करेगा कि आप WordPress री install करें, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको अपना website change कर सकते हैं, जो भी आपका पास website है, अभी मैंने एक temporary, मैंने any desk करके, dot com करके मैंन सेटक किया है, जो कि यह लेगा नहीं आगे, बट आपको explain करने के लिए मैंने एक ऐसे setup करके रखा है, तो यहाँ पर मैं any desk dot com क्लिक कर लेता हूँ, यहाँ पर any desk dot com select हो गया है, तो यहाँ पर select most popular अभी यह WordPress को दिखा रहा है, तो यहाँ पर select करके, हम यहाँ पर WordPress install कर करेंगे, simply देखें, यहाँ पर आपका user id डाल देजे, जो भी आप user id डालेंगे, वही हमेशा आपको याद रखना है, और जब भी आप login करेंगे WordPress पे, तो यह हमको required रहेगा, तो यहाँ पर आप जो भी चाहिए, वह यहाँ पर डाल सकते हैं, और यहाँ पर password वही यहाँ डाल देते हैं, अभी मैं यहाँ पर कुछ नाम डाल देता हूँ, website title जिसे कि आपको website का नाम कहे है, वहाँ डाल दीजिए होँआ पर, simply एक password बना दीजिए, आप, password हाँ मैं साइस टॉंग रखें, character और numbers ज़रूर रखें, इससे यह होता है कि कभी-कभी hackers try करते रहत नाम के हिसाब से, तो इससे safe रहता है, अगर character भी रहेगा उसके अंदर और साथ में numbers के, तो के, चलो, तब मैं एक password रह देता हूँ, small character भी रखें नहीं, तो यह आगे नहीं जाएगा, एडवांस में देखें, और यह एडवांस में कभी भी आपका यह जो वेबशाइड है, STTPS पे होना चाहिए, ना कि STP पे होना चाहिए, यहाँ पर आप create कर दिजिए, database, यहाँ पर database के लिए भी एक password कर दिजिए, यह देखें, आपको भी पूछ रहा है, आपका जो application version है, वो 5.93 रहेगा, बता रहा है, आपका disk यूज होगा 55 MB, और यहाँ पर जो आपका PHP version रहेगा, वो 8.99 और current version 7.427 रहेगा, तो update only minor version, turn off, automatic update, आप जो भी चुछ करेंगे, वो अगर अपडेट पे आपने किया रहेगा, तो automatic update होता रहेगा, जब भी आपका जो wordpress का new version आएगा, तो आप automatic update हो जाएगा, तो मैं चाहता हूँ कि आप उसको बंद रखें, जब आप से यह तभी आप उसको activate करें, तो update automatically है, वो बंद करके रखो, तो best रहेगा, और install करेंगे यहाँ पर, यह आपका wordpress install हो जाएगा, तो कोई भी टेंसल लेने की बात नहीं, यही process है आपको जो भी hostinger पर आपको wordpress install करने का simple process है, जरने की कोई भी बात नहीं, लेकिन एक चीज याद रखना, जो भी आप password देते हैं, और user id याद रखना, तो आपको login करने में easy होगा, अब भी मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको जब भी login करना है, आपके wordpress website पर, dashboard पर, wp-admin-slash, लिखते ही आपको इस वाले interface पर लेकर आएगा, और यहाँ पर user id जो भी देके, login कर सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर click करेंगे, यह login हो जाएगा, मेरा अभी dashboard पर login हो गया है, simple process है, अगर friends आपने अभी भी domain और hosting purchase नहीं किया है, तो आप मेरे tutorial number one में जाके देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने बताया है कि कैसे purchase करते हैं, तो thank you for watching friends, ऐसे ही video के लिए आप मुझे subscribe कर सकते हैं, और next video में मैं दिखाऊंगा कि आप अपने website को कैसे setup करेंगे, और कैसे-कैसे content कैसे लिखना है, और किस-किस plugin को आपको बहुत ही जरूत पड़ेगा, तो next video में मैं उसको ही explain करूँगा, thank you for watching friends, मित्ते है next video में. कि करूँ आपके ते में उसnt कि आपको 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 आपके आपकापकोंचे और, और सुन क्रूब मास का है।